Hello friends, M two Masala's magic में आपका स्वागत है। आज मैं फिर आई हूँ एक नई रेसिपी शेयर करने। आज मैं बनाऊँगी mangoshake, जो बच्चों को क्या बड़ों को भी बहुत पसंद आता है। ये बहुत कम INGREDIENTS में बनके तैयार हो जाता है। इसके लिए मुझे चाहिए तीन मीडियम साइज़ के आम, जिनको मैंने छील के और उसके छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। ये है चीनी, GARNISHING के लिए पिस्ता और काजू को काट के रख लिया है। और ये है जस्ट जेली टॉफ़ी, जिसके मैंने छोटे छोटे पीस करके रख लिए हैं। इसके साथ ही मैंने दूध लिया है और आइस क्यूब लिए हैं। दूध ठंडा एकदम चिल्ड होना चाहिए, तभी तो शेक ठंडा ठंडा और टेस्टी बनेगा। इसके लिए मिक्सी का जार लेंगे, उसमें कटा हुआ आम डालेंगे और आइस क्यूब डालेंगे। अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी डालिएगा। यहाँ मैंने चार चम्मच चीनी ली है, क्योंकि मेरे यहाँ मीठा कम पसंद करते हैं। अब मैं इसमें चिल्ड दूध डालूँगी। अब जार का ढक्कन लगा के इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। Mango milk shake grind हो चुका है। अब इसे ग्लास में निकाल लेंगे। देखो कितना स्मूदी स्मूदी बना है। इसका कलर तो बहुत ही बढ़िया आया है। Mango milk shake बच्चे और बड़ों सभी को बहुत पसंद आता है और बच्चों को तो कुछ ज़्यादा ही पसंद आता है। ये इतनी इजी रेसिपी है और बहुत ही कम समय में बनती है। जब भी आपका मन करे इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए। GARNISHING के लिए इसमें कटा हुआ काजू डालेंगे और कटा हुआ ऊपर से पिस्ता डालेंगे। आपने टूटी फ्रूटी तो बहुत डाली होगी, इस बार आप जस्ट जेली टॉफ़ी के छोटे छोटे पीस कीजिए और इससे GARNISHING कीजिए। यकीन मानिए बहुत ही सुपर टेस्ट आएगा और बच्चे तो इसको बहुत ही पसंद करेंगे। तैयार है tasty tasty mango milk shake. आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।